नमस्कार, स्वागत है, आप देख रहे हैं manchaha News, मैं आपके साथ अंकित सिंह चौहान। दो दिन पहले हमने सोशल मीडिया पर एक कलाकार को रोते हुए देखा। हम गानों के माध्यम से एंटरटेन होते हैं, लेकिन कोई कलाकार अगर सोशल मीडिया पर आकर रोए तो ज़रूर उसका दुख और दर्द इतना बड़ा होता है कि वह अपने फैन से डायरेक्ट रूबरू होकर कहना चाहते हैं। हमारे साथ Raj Bhai हैं, वही Raj Bhai जो दो दिन पहले सोशल मीडिया पर अपने गानों को लेकर रो रहे थे। चलिए इनसे जानते हैं, बहुत सारी चीज़ों पे बेबाकी से राय भी रखते हैं और ये भी जानने की कोशिश करते हैं कि भैया और का नया बा। चलिए, आपको बहुत स्वागत है, कैसे हो आप?
जी ठीक हूँ, आप सबको प्रणाम, नमस्कार, जोहार।
अ, बिना लेट के सीधा मुद्दे पे आते हैं, पूछते हैं। दो दिन पहले सोशल मीडिया पर आप आए थे गानों के गानों को लेकर लगभग डेढ़ मिनट तक बिना कुछ कहे सिर्फ आपके आंसू हैं बाहर निकल रहे थे। इतनी बड़ी दुख, इतनी बड़ी दर्द उस गाने को लेकर आखिर कैसे हुआ और इस पर उसी गाने को लेकर किस तरह से जो चीज़ें थी आपको टारगेट की गई?
उस गाने को हमने बारह या तेरह दिन में शूट किया, पहाड़ों में शूट किया, हाँ, भीग के शूट किया, रात जाग के शूट किया और उसका रिजल्ट जब हमने सुबह देखा, दिन भर सही चला, सुबह अचानक सुन मार दिया। तो इंसान जब मेहनत करता है और उसका रिजल्ट ना आए तो उसका दिल टूट जाता है।
बिल्कुल।
तो मुझे लगा पता नहीं शायद क्या होगा, हम लोग इतना बड़े-बड़े बजट के वीडियो बना पाएंगे कि नहीं, पब्लिक हमें क्यों इतना सपोर्ट नहीं कर रही है। पहले तो बहुत सपोर्ट करती थी, तब मुझे रीज़न पता चला कि पब्लिक के पास गाने जा ही नहीं रहे।
तो इससे पहले भी किसी गाने को लेकर आपके जो टाइम ड्यूरेशन थे, आपने देखा है वीडियो अपलोड करने के बाद जिस तरह से तकनीकी प्रॉब्लम शुरू हो गई, गाने पे व्यू जाने रुक गए, अ, लोगों तक ये सजेस्ट नहीं हो पाया, तो क्या इससे पहले भी आपके कोई गाने थे जिसको इस तरह से ब्रेकडाउन किया गया था?
हाँ, चार गाने थे, ये पांचवा गाना है। तब मैं जाके मजबूर होके, मैं मजबूर हो गया, मैं टूट गया दिल से। और पहले एक काजल काजल निंदिया और है हमारे चैनल पे बहुत सारे सॉन्ग जाके देख सकते हैं, सब अच्छे सॉन्ग हैं। सब रहा विवाद में, जो विवाद चल रहा था उस पर एक सॉन्ग हुआ था। तो उन सारे सॉन्ग को मैंने अपने आँखों से देखा कि व्यूज बढ़ा और रुक गया, व्यूज बढ़ा रुक गया। तो हम कुछ नहीं हुए, फिर भी हम सोचे कि कोई दिक्कत नहीं, रिकवरी हमको नहीं हो रहा, कोई दिक्कत नहीं, पब्लिक हमें जो भी देख रही है जो भी सुन रही है सब अच्छे हैं। लेकिन जब इतना बजट लगा के एक, हम लोग तो कोई सुपरस्टार है नहीं, हम लोग तो एक मेहनत करने वाले हैं और अपने बदौलत से हम लोग मेहनत करते, खुद प्रोड्यूस करना, खुद को शूट करना, खुद को डायरेक्ट करना, खुद को संभालना, पूरी टीम को संभालना, पूरी टीम की जिम्मेवारी लेना, टीम को कहाँ रखना है, किसको क्या करना है, किसको कब क्या है हो जाए, तो सबका जिम्मेवारी लेके एक ये बंदा हमेशा इंडस्ट्री में काम करता ही आया है। तो जब दिल में चोट लगती है, जब व्यूज़ नहीं आते हैं, जब वीडियो नहीं चलता है, जब लोगों तक नहीं पहुंचता है तो बहुत बुरा लगता है और ये दिल से रोते हैं।
उस दिन की जो स्थिति थी गाने रिलीज़ होने के बाद से, उसकी दशा कैसी थी? उस दिन पूरी टीम आपकी किस तरह से परेशान थी या फिर टेक्निकल जो आपकी टीम थी लगातार आपके लिए काम करती है, तो उस दिन उनकी क्या स्थिति थी? वो कुछ बता पाने में सहमत थे कि हाँ आखिर ऐसा क्यों अचानक से इस गाने को लेकर जो स्थिति बनी हुई है ऐसा क्यों हो रहा है?
हाँ, टीम सेम थी जो अभी मैंने आपसे बोला, टीम वही सोच रही थी जो हम सोच रहे थे, लेकिन जब सब घबरा गए हैं, उन्होंने ऐसा बात नहीं कि हम ही मेहनत किए हैं, हर कोई एक एक बंदा लिखने वाला से लेकर गाने वाला से लेकर आ, हर कोई मेहनत किया है उस गाने में।
जी।
उसका बोल, उसका म्यूज़िक, उसका गायकी, अगले जो हम लोग काम करें उस स्क्रीन में उसका आप देख सकते हैं एक एक चीज़ को हमने दस दस बारह बारह बार करके उन चीज़ों को, और एक न्यू मॉडल थी जिनको हमने, वो तो जानते हैं एक्ट्रेस वही होता है जो, लेकिन वो शून्य थी। मैंने उनको कैमरे के सामने लाया, उनको परोसा बढ़िया से, और आप रिजल्ट देख सकते हैं। जब वैसे चीज़ में इतना मेहनत लगे, दिल टूटे तो टीम भी टूट जाती है। तो टीम हमारा अभी बहुत खुश है आप लोगों का प्यार देख के, और हम भी खुश हैं।
मल्टीपल आपके जो गाने हैं मल्टीपल लैंग्वेज में बात कर ले अगर खोरठा की, मगही की, नागपुरी की, Bhojpuri में, इन चार डिफरेंट लैंग्वेज में आपने गाने गाए हैं, बहुत सारा प्यार भी मिला है। Bhojpuri एक वैसा जगत है जहाँ पे कलाकारों को बहुत ही शोहरत मिलती है, इज़्ज़त मिलती है, लेकिन अभी तक कहीं ना कहीं आप Bhojpuri से काफ़ी दूर हैं। झारखंड एक ऐसा राज्य है जहाँ पे कलाकारों को थोड़ी अहमियत कम दी जाती है, क्योंकि अगर बिहार में वही कलाकार रहें तो उनको बहुत सारा प्रोत्साहन मिलती है, गाने रातों रात मिलियन हंड्रेड मिलियन आपके भी गाने गए हैं, लेकिन उस तरह से फ़ैन फॉलोइंग जो है आपकी, जिस तरह से आपकी स्थिति है अभी पिछले दस दिनों की गानों को लेकर, वो कहीं ना कहीं बुरी नज़र आ रही है। तो क्या कहना चाहेंगे, क्या Bhojpuri से थोड़े बहुत आप अलग हैं या फिर अभी कोशिश कर रहे हैं Bhojpuri को समेट कर गाने गाने की?
सबसे पहले आप बहुत बढ़िया सवाल किए हैं कि हमारे खोरठा इंडस्ट्री, वहाँ भी हर कलाकार या गायक हो या सिंगर हो, क्या बोलते हैं एक्टर हो, हर कोई मेहनत से ही काम करता है। कारण दबने का कारण यह है कि वहाँ मीडिया कभी सपोर्ट नहीं करती, ना सरकार सपोर्ट किया, आज तक नहीं किया, जिसके कारण से हमारा झोलीवुड इंडस्ट्री आज तक दबा हुआ है। मैं Bhojpuri में काम करने का रीज़न ये है कि इस ये, ये जो क्षेत्र है पूरा इंडिया में सबसे ज़्यादा इस क्षेत्र Bhojpuri क्षेत्र के गाने बजते हैं, जिसके कारण से हम चेंज लाना चाहते हैं कि अभी तो पहले असली बजते थे, लेकिन जब से गाने हमारे चैनल से आए बजना चालू हुआ, तू बस के बोलो जान हो गया, सूट करिया हो गया, और भी बहुत सारे ऐसे सॉन्ग हैं, जब बजना चालू हो गया तो लोगों में दिखा कि इस टाइप के सॉन्ग बज रहे हैं, तब से कुछ सारे सॉन्ग हैं जो अच्छे अच्छे अभी मार्केट में बज रहे हैं। और तो बोले तो Bhojpuri की बात तो Bhojpuri का लेवल है, बहुत बड़ा एरिया में है। अगर इसे चाहे तो एक बहुत बड़ा योगदान मिल सकता है। अगर बड़े स्टार लोग अगर अच्छे काम करें, अच्छे तौर तरीके से काम करें तो एक बहुत बेहतरीन रिजल्ट मिल सकता है। और हर एरिया में जहाँ का एरिया है उस टाइप का अगर एक बोले तो जिस जिस ये यूपी बिहार झारखंड, हमारे झारखंड में एक जगह पर बहुत सारे भाषा बोला जाता है।
बिल्कुल।
हल्का सा दूर चल जाइए तो दूसरा भाषा, हल्का सा वहाँ का प्रमुख भाषा खोरठा संथाली जो और नागपुरी काफ़ी बोला जाता है। और छोटा सा एरिया तो तीन चार भाषा में डिवाइड हो जाता है, जिसके कारण लेकिन फिर भी वहाँ के अनुसार हमारा व्यूज़ भी देखिएगा तो काफ़ी अच्छा है। वहाँ भी एकदम वहाँ वहाँ का इंडस्ट्री एकदम साफ़ सुथरी है, वहाँ पर तो गंदे गाना बजते ही नहीं सबसे पहले। और जिसके रिजल्ट मुझे मिला क्योंकि मैं वहाँ रहा हूँ और मुझे अश्लील गाना आज तक सुनने को नहीं मिला वहाँ, जिस कारण से मैं अश्लील कभी करता नहीं हूँ। कारण है हमारा झारखंड। और अब Bhojpuri, Bhojpuri में सबसे बड़ी पावर है कि भाषा बहुत बड़ा एरिया में ये।
जी बिल्कुल। क्रिकेट में हमने एक नाम सुना महेंद्र सिंह धोनी, और अक्सर ये आवाज़ आता है माही मार रहा है। माही के ही क्षेत्र से झारखंड से आप आते हैं, हमें कब देखने को मिलेगा कि Raj Bhai का Bhojpuri गाना आ रहा है? और ताबड़तोड़ एक के बाद एक जो आपके गाने हैं, अभी हमने देखा है हाल ही में गाने तो रिलीज कर ही रहे हैं आप, लेकिन जो सिलसिला है बैक टू बैक का वो कब से देखने को मिल जाएगा? और Bhojpuri के जो फैंस हैं वो आपको उतना ही प्यार देंगे जो अभी तक आपके पीछे जो गाने हैं खोरठा में, मगही में रिलीज हुए हैं, नागपुरी में रिलीज हुए हैं, तो Bhojpuri फैंस का झुकाव आपकी ओर होगा, वो कब देखने को मिलेगा हमें?
वो तो देखने को मिल रहा है और दिखा भी दिए हैं, काफ़ी दिखा दिए हैं, सपोर्ट रहा है। मुझे उम्मीद है आप जो भी देख रहे हैं सब आप लोग के कारण ही हम लोग आज एक अच्छे गाने और अच्छे विचारों को हम लोग प्रकट कर रहे हैं इस इंडस्ट्री में।
जी जी माही भाई, अ, Raj Bhai, अक्सर मेरे जुबां पे माही भाई का नाम आ रहा है क्योंकि अभी आईपीएल चल रहा है तो, और मेरे फेवरेट प्लेयर भी हैं। Raj Bhai, मैं आज सवाल आपसे कहना चाहता हूँ, सियासत और संगीत किसे चुनना चाहेंगे आप, क्योंकि काफ़ी गहमा-गहमी इन दिनों है आपके झारखंड में, हमारे झारखंड कह सकते हैं, तो आप संगीत चुनना पसंद करेंगे या सियासत चुनना पसंद करेंगे?
इसमें सियासत और संगीत की कोई बात नहीं, हम लोग कलाकार हैं। हर कलाकार हर क्षेत्र में काम करने को चाहता है और कलाकार का एक ही चाहत होती है बुलंदी। आज हमारे नाम लिए महेंद्र सिंह धोनी जी जो स्टार हैं, तो आज वो अपने एरिया में काम करते तो आज उतना बड़ा उनका नाम नहीं होता।
बिल्कुल। नाम नहीं होता।
तो ऐसे ही हम लोग कलाकार हैं और हम लोग इस सब विवाद में नहीं पड़ना चाहते। हम लोग आप लोग सपोर्ट कीजिए। आपने अगर हमने काम किया तो हमारे गांव का नाम हुआ, जब हमारे गांव का नाम हुआ तो हमारे थाना का नाम हुआ, हमारे थाना का नाम हुआ तो हमारे ज़िले का नाम हुआ, जिला का नाम हुआ तो झारखंड का नाम हुआ, झारखंड का नाम हुआ तो फिर ज़िले की बात करें ये हर जगह नाम हुआ, बिहार में नाम हुआ, यूपी में नाम हुआ, सबका नाम हुआ तो इंडिया का नाम हुआ।
बिल्कुल बिल्कुल, कड़ी बढ़ती जाती है। बिल्कुल बिल्कुल। दरअसल मैं अपने दर्शकों को बता दूं कि इस यह जो सवाल था, इसलिए सियासत और संगीत के बीच की जो दूरियां हैं, इसलिए मैंने यह सवाल किया, क्योंकि झारखंड में जो हेमंत सोरेन की सरकार है, 1932 के खतियान के बाद से भोजपुरी भाषा को लेकर काफ़ी अभी उठापटक उनके संसद में चल रही है और हमारे झारखंड के कलाकारों को इसमें कहीं ना कहीं वो परेशानियां आ रही है, ताकि भोजपुरी में ऐसी भाषा है जो हर कोई पसंद करता है। तो हमारी भी यह डिमांड रहेगी हेमंत सोरेन सरकार से कि आप कलाकारों को ना बांटें, गानों के माध्यम से ना बांटें, क्योंकि संगीत एक ऐसा चीज़ है जो हर किसी को एक करके रखती है, जोड़ के रखती है। तो हम यही गुजारिश करेंगे हेमंत सोरेन सरकार से कि आप भोजपुरी को भी उतनी ही प्राथमिकता दें, ताकि ऐसे कलाकार जो झारखंड में हैं वो भोजपुरी में आए, भोजपुरी का मान सम्मान बढ़ाएँ और अपने स्टेट झारखंड का भी मान सम्मान बढ़ाएँ। मैं अगले सवाल पर आता हूँ, क्योंकि हमारे पास टाइम ही कम है। जिस तरह से हम विकास देख रहे हैं भोजपुरी में, पवन जी हो गए, खेसारी जी हो गए, अक्सर ये अच्छे गाने लाते हैं, इनकी फ़ैन फॉलोइंग काफ़ी है। तो Raj Bhai का कहीं ना कहीं ये टक्कर खेसारी जी और पवन जी के फ़ैन से तो नहीं होने वाला, क्योंकि अब आपने भोजपुरी में एंट्री मार दी है, आपके गाने बजने शुरू हुए हैं, गानों के माध्यम से आपको बहुत सारा प्यार भी मिल रहा है। और दूसरी तरफ अगर बात कर ले खेसारी जी की, पवन जी की, तो इनकी फ़ैन फॉलोइंग काफ़ी अच्छी है। तो क्या आपके अंदर एक्साइटमेंट आ रहा है कि चलो भोजपुरी में let start करते हैं और बहुत कुछ नया सीखने को भी मिलेगा और भोजपुरी फैंस को भी देखने को मिलेगा?
क्वेश्चन थोड़ा पेचीदा है, लेकिन जवाब भी इसका, ये अभी जो दौर चल रहा है वो सोशल मीडिया का दौर चल रहा है। यहाँ टैलेंट डायरेक्ट दिख रहा है, फैंस किसी का भी हो, ऐसा बात नहीं कि हमारे खेसारी भैया का हो, पवन भैया का हो, रितेश भैया का हो, या फिर जिनके भी फैंस है, ऐसा बात नहीं कि हमारे वीडियो नहीं देख रहे हैं, हर कोई देख रहे हैं।
बिल्कुल।
हर इंसान तो इंसान है भैया, फैंस चाहे किसी का भी हो, इंसान इंसान है, वो हर चीज़ को देखता है कि कौन क्या कर रहा है। तो ऐसी बात नहीं कि उनका फैंस है तो उन्हीं का चलेगा या फिर मेरा फैंस का है तो मेरा नहीं चलेगा। चलेगा, ओनली टैलेंट चलेगा। आपसे जो होगा ओनली टैलेंट होगा। और जितने भी आप सब दर्शक देख रहे हैं, टैलेंट को हमेशा सपोर्ट कीजिए, चाहे मैं हूँ या मेरे जैसे कोई भी हो, तो टैलेंट को सपोर्ट कीजिए। सबको, सबका फैंस मैं जानता हूँ, वही फैंस है जो हमारे फैंस है। पवन भैया का वीडियो वही फैन, उन्हीं का फैंस देखते हैं जो उनका फैंस या मेरा फैंस सेम देखते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल।
तो जिसमें टैलेंट है उस टैलेंट को बढ़ावा दें।
Raj Bhai, मेरा एक सवाल काफ़ी अच्छा रहेगा, आपसे पूछना ज़रूर बनता है मेरा। अभी हमने देखा है भोजपुरी इंडस्ट्रीज़ में जो टैलेंट है, टैलेंट के बल पे भोजपुरी में कलाकारों को काम दिया जा रहा है। तो क्या खेसारी जी, पवन जी की तरफ से भी आपको कभी अप्रोच किया गया उनके गानों में आकर आप काम करें? क्योंकि अभी हाल ही में सोशल मीडिया पर आपने देखा होगा बहुत कुछ गुत्थम गुत्थी हुई, काफ़ी हो हल्ला हुआ। तो क्या Raj Bhai को कभी कभी खेसारी जी की टीम की तरफ से या पवन जी की टीम की तरफ से या फिर भोजपुरी के और भी कलाकार हैं उनकी टीम की तरफ से आपको अप्रोच किया गया कि Raj Bhai आपकी जो फ़ैन फॉलोइंग है, आपका जो टैलेंट है, आप हमारे साथ आइए, हमारे साथ काम करिए?
आया होगा, लेकिन बीच में जो बिचौलिए लोग होते हैं उन लोगों ने पत्ता काटा होगा। लेकिन एक बात बताना चाहता हूँ, बड़ा कोई भी हो उससे कोई दिक्कत नहीं, गाना बढ़िया होना चाहिए। आज तक मैंने जितना भी काम किया है सारे छोटे ही सिंगर थे जिनका मार्केट में कुछ बजा भी नहीं था। मैंने उन लोगों का साथ दिया, मैंने उन लोगों को स्टारडम दिया, एक नई पहचान दिया, तो सब छोटे थे। मैंने जितने भी एक्ट्रेस है सब छोटी थी। मैं कभी कोई हाई लेवल के एक्ट्रेस के साथ काम नहीं किया। और पब्लिक आज 500 मिलियन जब पहुंचा दी, क्यों? टैलेंट और गाने की वजह से।
बिल्कुल बिल्कुल। चलिए, बहुत अच्छा आपके साथ सफ़र रहा हमारा। लास्ट सवाल जाते जाते कर लेते हैं। जिस तरह से हम आपके गाने देख रहे हैं, लगातार आ रहे हैं, भोजपुरी फैंस को काफ़ी पसंद भी आ रही है एक के बाद एक, तो हमारे फैंस से क्या कहना चाहेंगे आप जाते जाते कि क्या बैक टू बैक हम तैयार हो जाएं कि Raj Bhai की अब Bhojpuri के गाने काफ़ी बड़े बड़े और अच्छे अच्छे लोकेशन पे आने वाले हैं?
जी, सबसे पहले आप तमाम दर्शक जो अभी वीडियो देख रहे हैं उनको धन्यवाद। और इस चैनल क्या Manchaha News Bhojpuri के जितने भी टीम हैं उनको भी दिल से सैल्यूट।
Manchaha News,
और आप सब जितने देख रहे हैं एक दूसरे को सपोर्ट करें, एक दूसरे को प्यार दें, जिसकी वजह से हर किसी का ये जो काम करने की प्रक्रिया आगे बढ़े और दिल से सब कोई मेहनत करे।
चलिए धन्यवाद हमारे साथ Raj Bhai जुड़ने के लिए। यही Raj Bhai हैं जिनके कई गाने हैं, नीनी ले ली अखियाँ और साथ ही और भी कई बेहतरीन गाने हैं जो 500 मिलियन से क्लब से भी ज़्यादा गई है। सोशल मीडिया पर दिल टूटा लेकिन हिम्मत नहीं टूटी, और ऐसे ही हिम्मत आप लोग इनके साथ जोड़ कर रखें ताकि Bhojpuri में इनके आने वाले जितने भी प्रोजेक्ट रहें भोजपुरिया के बड़े बड़े सुपरस्टारों को टक्कर दे। और साथ ही जल्द ही इनकी वेरिएशन वेराइटी आपको बहुत अच्छे अच्छे गानों में भी देखने को मिलेगी। हेलीकॉप्टर अभी दिखा है, आने वाले गानों में और भी बहुत कुछ दिखेगी, लंदन और साथ ही फॉरेन में भी शूट होगी। तो एक कमिटमेंट करके जा रहे हैं, तो इनको बहुत सारा प्यार दीजिए।
जी।
जिस गाने की ब्रेकडाउन हुई थी उस गाने की जाते जाते आप एक बार फिर से हमारे दर्शकों को आग्रह करिए कि जाएंगे और गाने को जरूर देंगे, देखेंगे।
तो गाने को बोले थे ना सिंगर का ये अभी
हाँ बिल्कुल, गाने हाँ सारा डिटेल आप बता दें ताकि आप जैसे कलाकारों को लोग बहुत सपोर्ट करें।
तो जो हमारे सिंगर हैं नागेंद्र उजाला जी और फीमेल सिंगर शिल्पी राज जी, लिखे हैं अर्जुन शर्मा जी और सिद्धू तिवारी जी ने, और म्यूजिक दिया सत्येंद्र जी ने, और कैमरा रेवल प्रिंस और हमारी टीम जितने हैं, और फीमेल एक्ट्रेस हमारी है इशिका। और हम लोगों ने उस गाने को गैंगटोक से लेके मनाली, मनाली से लेके दिल्ली में शूट किया। और ये सॉन्ग का शूट काफ़ी बारह दिन में हुआ। और यह सॉन्ग काफ़ी भी मार्केट में पब्लिक लोगों का प्यार मिल रहा, सपोर्ट मिल रहा, और ऐसे ही सपोर्ट बनाते रहिए, हमें सपोर्ट करते रहिए, हमारी टीम को सपोर्ट करते रहिए, हमारे सिंगर को सपोर्ट करते रहिए। और सॉन्ग को एक बार ज़रूर गुनगुना देते हैं।
जी।
आवाना लिख दी ओढ़निया पे नाम, रटत रही हा सुबह हो शाम, डलब जब जब सीना में दिलवा के मिली आराम। और जाते जाते मैं उस लेखिकी को दिखाना चाहता हूँ जो आज हमारे सामने जो इस गाने को लिखे हैं, वो हमारे पास बैठे हैं अर्जुन शर्मा जी। हमारे बड़े भैया नगेंद्र उजाला तो नहीं आ पाए हैं, लेकिन अर्जुन शर्मा जी आए हैं और कुछ बोलेंगे इस गाने के विषय में भी।
जी नमस्कार, प्रणाम। और ये बहुत ही अच्छा गीत है, प्यारा गीत है और इस पर पूरी हमारी टीम बहुत मेहनत की है। आप सभी प्यार आशीर्वाद दें। और शुरू में तो गाना नहीं लगा कि जैसे पूरा व्यू ही ख़त्म हो गया है, लेकिन अभी जो रफ्तार है ये बहुत अच्छा रफ्तार है और इससे भी ज़्यादा रफ्तार में व्यू आएंगे।
हम्म।
बट आप सभी का प्यार वार प्यार आशीर्वाद बने रहना चाहिए।
धन्यवाद आप सब पूरी टीम को और इनके गानों को बहुत सारा प्यार दीजिए और ऐसे कलाकारों को सोशल मीडिया पर रुलाइए नहीं, भरपूर प्यार दीजिए ताकि ऐसे कलाकार अच्छे अच्छे गाने लाते रहें और Bhojpuri का मान सम्मान यूँ ही बढ़ाते रहें। अपना ख्याल रखें, मुस्कुराते रहें। नमस्कार।